कि सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम जी कि मैं आप सबके सामने एक ऐसा विशय लेकर प्रस्तुत हुआ हूं कि जिसके विशय में लगभग लगभग सभी हिंदु धर्मावलंबियों को ब्रानती है वैसे तो हमारे सभी पर्व त्योहारों का अपना एक विशयस महत्व है हम उन त्योहारों को मनाते भी हैं हर्शोलास के साथ मनाते हैं और कई त्योहारों का हमें कारण भी पता है कि क्यों मनाया जा रहा है पर उनमें से कुछ त्योहार ऐसे हैं जो हमारे समाज में विशेश रुप से हिंदु धर्म में सबसे बड़े त्योहार माने जाते हैं और वो त्योहार हैं दशहरा और दिपावले इन दोनों परवों को सबसे अधीक विशेशता के साथ और सबसे अधीक प्रसन्यता के साथ में मनाया जाता है पर इसके मनाने का कारण क्या है यह बहुत कम लोगों को मालूम है और यूं कहा जाए तो भी अतिश्वयोक्ति नहीं होगी कि जिन लोगों को मालूम है वो भी इस बात को दूसरों तक नहीं पहुंचा रहे और इसका कारण यह है कि जैसे ही हम पुरानी किसी मान्यता की खंडनी करते हैं, तो जो उस मान्यता को मानने वाले लोग हैं, उनके उनकी भावना को ठेश पहुँचने की संभावना रहती है। पर मुझे ऐसा लगा कि विशेश रूप से जो युवा हैं या जो बालक हैं, उनका ये अधिकार है कि वो हमारी परमपराओं के विशय में जाने, वो हमारे पर्वत्योहारों के विशय में जाने और वास्तविक्ता को जाने, अंध्परमपरा को नहीं, वास्तविक्ता को जा विजया दसमी या जिसको हम दसहरा कहते हैं वो बहुत ही निकट है और बहुत धुमधाम के साथ मनाया जाता है जगा जगा पर रामदिला का नाटक होना प्रारम हो चुका होगा सभी लोग उसका आनंद भी लेते होंगे तो मुझे लगता है कि सभी को ये जानने का अधिकार है कि वास्तों में दसहरा क्यों मनाया जाता है दिपावली क्यों मनाई जाती है जो कारण बताया जाता है समाज में या जो कारण प्रचलित है वह यह है कि ऐसा माना जाता है कि विजया दसमी के दिन मर्यादा पुरुष्वत्तम राम ने रावण पर विजय प्राप्त की थी, रावण का वद किया था और इसी से जोड करके दिपावली के तियोहार को भी माना जाता है कि दिपावली के दिन लंका पर विजय प्राप्त करके मर्यादपुरुष्वत्तम राम सहित लक्ष्मन सीता और उनकी सभी वानर से ना पहुंची थी और उसी खुशी में उसी आनंद में अयुध्यावासियों ने दिपक जला करके उनका स्वागत किया था पर दर्शकव्रिंद ये दोनों ही मान्यताएं भ्रांती मुलक है और भ्रामक है मैं दसहरा दिपावली मनाने का विरोध नहीं कर रहा हूं पर जो कारण हमें बताया जाता है वह गलत है और सही कारण जानना इसलिए भी आवश्यक है कि दूसरे धर्म के लोग वैसे तो धर्म एक ही है पर यहां संप्रदायकों में धर्म कह रहा हूं कोई ही कोई इसलाम का अनुयाई है कि चाय обяз इस हमारे मत पर या हमारी मान्यताओं पर आक्षप करेगा कि आप साबित करके बता आप प्रमाणित करके बता दिन श्री राम ने रावण पर कैसे इस प्राप्त किया था तो आप प्रमाण इत नहीं कर पाएंगे क्योंकि प्रमाण है ही नहीं तो वास्तविक्ता को जानना आवश्यक है तो आज मैं यह बताने जा रहा हूं कि विजयाे दस्यांजी के दिन समाप्त नहीं हुआ आर इस समय तो युद्ध हुआ ही नहीं था और उसको जानने के लिले हमें रामायन की तरफ अपना रुख करना होगा और विश्यस रुख से वालमी की रामायन क्योंकि वालमी की रामायन सरवाधिक प्रामाणिक है जितने भी रामाण है वो वालमी की रामाण को ही आधार मान करके लिखे गए है तो वालमी की जीने क्या बताया है उन्होंने क्या लिखा है उसको देखते हैं सबसे पहले तो हमारे पूरे समाज में एक बात प्रचलित है कहते हैं रघुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाई पर वचन न जाए कि उन्होंने जो कह दिया वो पूरा करेंगे और विशेशुरुप्स्य मर्यादा पुरुशुत्तम राम के विशे में कहा जाता है कि वो जो कहते थे वही करते थे उनकी बातों में तिल मात्र का भी हे उसके लिए जानना भी आवस्झा के कि गये कब थे क्योंकि चव्दावर्श का वनवास है और वनवास कब मिला था यह वनवास के लिए कप रस्थान कि थे उसको जानने के हमें यह जानना आवश्यक है कि श्री राम का राज्य अभिशेक कब होना निश्चित हुआ था तो वालमी की रामायण में अयोध्या कांड के तीसरे सर्ग के चौथे श्लोक में कहा है कि चैत्रम स्रीमानयम मासह कुण्यह पुष्पित काननह यव राज्याय रामस्य सर्व मे वह पकल्पत्याम कि इसमें क्या कहा जा रहा है कि महर्शी वसिष्ट कि दसरत से कहते हैं कि देखिए वनों में पुष्प आ गए हैं और ऐसी शोभास से युक्त यह पवित्र चैत्र का महिना है और इसमें श्री राम के राज्य अभिशेक की तयारी की जाए चैत्र का महिना है और अभी कौन सा महिना चल रहा है अभी जो महिना है वह आस्वीन का महिना है दीपावली कार्तिक महिने में मनाई जाती है तो चैत्र के महिने में श्री राम का राज्य अभिशेक होना निहचित हुआ और जब राज्य अभिशेक निहचित हुआ उसके ब मुदवर्स का वनवास दिया जाए और मेरे पुत्र भारत को राज्य दिया जाए उसके बाद कि मर्यदा पुरुषताम राम वनवास की तरफ प्रस्तान करते हैं शोक में दसरत महराज का देहावसान हो जाता है भारत आते हैं और उनके शव को कि यूं कहा जाए कि दाह सश्कार करते हैं और स्री राम से मिलने के लिए वह जाते हैं स्री राम को ढूड़ते हुए कि उनको मना करके वापस लाया जाए जब भारत पहुंचते हैं क्योंकि बहुत लंबी कहानी है मैं संग्शर्व में बता रहा हूँ जब भारत की भेट होत स्रीराम से तो बहुत मनानिक का प्रयास करते हैं पर फिर मानते नहीं है कि अब मैंने पिता की आज्या का पालन करने के लिए और immemate प्रस्थान किया है जब तक चologique Hepa नहीं हो जाएगा तब भरत कहते हैं कि जो दिन आपने निश्चित किया है अर्थाथ 14 वर्ष जब समाप्त होगा उसके बाद यदि आप एक दिन की भी देरी करेंगे तो मैं कि अपने इस शरीर को छोड़ दूंगा अर्था तमें अगनी दाह ले लोंगा क्या कहते हैं वो कि चतुर्दसे ही संपूर्णे वर्से हनी रगुत्तम्ह न द्रक्ष्यामी यदि त्वाम्तु प्रवेक्ष्यामी हूताशनम कि 14 वर्ष पूर्ण हो जाने पर यदि मैंने आप आपको अयोध्या में नहीं देखा यदि मैंने आपका दर्शन नहीं किया तो मैं अगनी में कूद कर भश्म हो जाओंगा कि यह आयोध्या कांड के असीवे सर्ग का बीश्म स्लूप है तो इसका तात्परे यह हुआ कि न श्री राम 14 वर्ष का बनवास पूरा होने से पहले लोट सकते हैं क्योंकि 14 वर्ष का तो वचन दिया है और न वो ज्यादा देर कर सकते हैं जब 14 वर्ष पूरा होना था उसके बाद ही श्री राम को वापस आना था अब जब लोटते हैं वापस आते हैं तो चैत्रमास के शुक्लपक्ष की पंचमी तीथी को वह पहुंचते हैं आश्रम में भार्दवाज रिशी के आश्रम में और वहां जब पहुंचते हैं तो भार्दवाज मुनी कहते हैं कि आज आप यहीं पर विश्राम कीजिए आज आप इसी आश्रम में मेरे आश्रम में विश्राम कीजिए उनके मन में ये भाव था कि यदि में समय पर नहीं पहुंचा तो भरत अपना वचन पूरा करेंगे इसलिए उन्होंने हनुमान जी को दूत बना करके भेजा और हनुमान जी ने जा करके संदेश दिया कि श्री राम अयध्या की ओर आ रहे हैं और वे कल यहां पर पहुंचेंगे यह युद्धकांड का सत्तरवा सर्ग है और उसका पहला स्लोक है कि पूर्णे चतुरदसे वर्से पंचम्याम लक्षमन अग्रजा पंचमी तिथीको लक्षमन की अग्रज भरद्वाज आश्रमम प्राप्यम ववंदे नियतो मुनिम तो उन्होंने भरद्वाज रिशी के आ स्री राम हो चट्र के महिने में अयोध्या वापस पहुचे थे तो इस आधरपर कार्थिक में दीपा वली में वापस पहुंचना तो किसे भी अवस्था में सिध्ध नहीं होता और कुछ और प्रमान से मैं आपको प्रमाणित करता हूं देखिये राम और उव्लीर की मित्रता हुई और नियम् थे कुछ शर्तें रखी गए थी कुछ संधी हुई थी कि श्रीराम बाली का संहर करने में बाली का वद करने में सुग्रीब की सहायता करेंगे और सुग्रीब सीता माता को खोजने में स्री राम की सहायता करेंगे अब बाली को तो स्री राम ने मार दिया सुग्रीब का राज्य अभिशेक किया गया और उसके बाद चत्तुरमास प्रारंभ होता है सावन का महिना सुरू हो जाता है और वर्षा होती है अब वर्षा के समय में तो खोजने के लिए निकलना संभव नहीं था क्योंकि एक तो जंगल और छोटी-छोटी नदियों में पानी के भर जाने से पार कर पाना मुश्किल हो ना था इसलिए स्री राम ने क्या कहा कि पुर यह वर्षा काल का चव मासा उपस्थित हो गया है चव मासा आ गया है और उसमें यह पहला सावन मास है और इसमें हम सीता माता को खोजने के लिए नहीं जा सकते इसलिए आप अभी के लिए अपनी राजधानी किस्किंधा पुरी में जाईए न अयम उद्योग समयह प्रव वच्याम्यहं सव्म्यं परवते सहलक्षमण आप अपनी पूरी में अर्थात किसकिंधा पूरी में प्रवेश करें और मैं वर्षाकाल की समाप्ति तक लक्षमण के साथ इसी परवत पर रहूंगा और उसके बाद चार मास समाप्त हो गए और कार्तिक का महिना जब प्रारम होना था स्री राम ने क्या कहा कि चतुर मास समाप्त हो जाएगा जब कार्तिक का महिना प्रारम होगा तब तुम सिता को खोजने के लिए और रावन के बद के लिए प्रयतनसील होना इस श्लोक में कहते हैं कि जब कार्तिक का मास आरंब हो तब तुम रावण के वद के लिए यतनशील होना कार्थिक का महिना आरंब होता है चार महिने समाब्त होते हैं वर्षा के सावन भादो आस्विन और कार्थिक का महिना को कि और उसके बाद भी कुछ दिन बीट गए सुग्रीव अपने राज्य भोग के आनद में जब लिप्त हो गए तो कि श्री राम ने लक्ष्मन को भेजा कि जाओ जाकर के उसे समझाओ उन्हें धमकी भरे लहजे में कहा कि जाओ जाकर कि उसको समझाओ कि जिस राष्टे से बाली गया है अभी वह रास्ता बंद नहीं हुआ है Ben तुमने अपने वचन को पूराग नहीं किया यदि तुमने अपने वचन को नहीं निभाया तो जिस राष्टे से बाली गया है उसी मतलब बंदर नहीं इस से में किसी और वीडियो में चर्चा करेंगे की वानर क्या है इस से और सब लोगों को सभी सेना को चार भागों में बाढ़ दिया और अलग-अलग दिशाओं में भेजा और कहा कि तुम एक महिने से अधिक समय मत लगाना शिता माता को ढूणने में और अपनी अपनी दिशा में एक, महने तक ढूणना, जो खोज करके वापस आएगा सिता माता की शूचना देगा, उसको मेरे समान ही वैभव मेरे समान ही आनंद की प्राप्ति होगी मैं उसे धन धान्य से संपन्न कर दोंगा और जो नहीं खोज पाता है वह वापस मत आना वह अपना मुख मत दिखाना इस तरह से उन्होंने धम की भरे लहजे में कहा उसके बाद एक महिना और लगा सोचए कि एक महीने तक घूंडते रहे उसके बाद भी पता नहीं चलता है और उसके बाद पिर हनुमान जी जाते हैं हमें ध्ते हुए के समुद्र तट पर पहुंचते हैं संपाती के द्वारा संपाती जो है वह जटाइयो के भाई थे संपाती के द्वारा पता चलता है कि यहां से दक्षिन में लगभग सो योजन की दूरी में एक टापू है और वहां पर विश्रवा के पुत्र रावन का राज्य है और वही एक इस्त्री का यहां से हरण करते लेके जा रहा था और वहे राम हे लक्ष्मन चिल्ला रही थी तो मुझे लगता है कि वही सीता होंगी और वह अभी भी मैं अपने दूर द्रिष्टी से या दूर दर्शक यंत्र से देख पा रहा हूं कि वह अभी भी लंका में है उसके बाद हनुमान लंका पहुंचते हैं लंका पहुंच करके सीता माता की खोज करते हैं उनसे वारता करते हैं औ और लंका में आग लगाते हैं किस तरह से लंका में आग लगती है कैसे वह वहां से वापस लोटते हैं वापस लोटने के बाद समुद्र में पूल बनाया जाता है सोचे इसमें भी तो कई दिन लगे होंगे समुद्र में पूल बनाने से पहले भी तीन दिन की आराधना करते ह उसके बाद पुल बनाया गया पुल बनाने के बाद फिर युद्ध हुआ युद्ध कितने दिन का हुआ वो भी आप सब जानते हैं तो इस तरह से चैत्र महीने से पहले फालगुन के महिने में श्री राम ने रावन का वद किया क्योकि युद्ध काण्ड के चौथे सर्ग में बताया गया है कि उत्तर फालगुनी ही अद्य स्वस्तु हस्तेन योक्षते अभी प्रयाम सुग्रीव सर्वानीक सभावरिता क्या कहते हैं कि स्री राम कह रहे हैं कि आज उत्तर फालोनी नक्षत्र रहे और कल से हस्त नक्षत्र से इसका योग होगा इसलिए है सुग्रीव इस समय पूरी सेना लेकर चढ़ाई कर दो तो फाल्गुन के महिने में श्री राम ने अपनी पूरी सेना के साथ लंका की और प्रस्थान किया और फिर युद्ध होने लगा और उसी युद्ध के समय में एक दिन रावण के एक मंत्री ने रावण को क्या परामर्श दिया कि अभ्युद्धानम त्वम अध्येव क्रिष्ण पक्ष चतुर दशीम कृत्वा निर्याध्य मावश्याम विजयाय वलैर व्रित्था कि तुम आज क्रिष्ण पक्ष की चतुर दशी को उद्योग आरंभ करके कल अमावस्या को सेना से युक्त होकर विजय के लिए निकलो तो देखिए फालगुन महिने में युद्ध प्रारम हुआ था और चैत्र महिने की अमावस्या को रावण मारा गया था क्योंकि जिस द तो इससे यह स्पष्ठ होता है कि विजया दसमी का अथवा दसहरा का संबंध राम के द्वारा रावण के मारे जाने से कदापी संबंधित नहीं है और जब रावण ही चैत्र के महिने में मरा है तो चैत्र महिने के अमावस्या में मरा है तो हम यह कैसे कह सकते हैं कि विजय अब प्रश्ण यह है कि दशहरा और दीफावली क्यों मनाई जाती है तो कारण यह है कि हमारा देश और विशेश रुप से हमारे यहां के जितने भी राजा हैं हमारे यहां धर्मयुद्ध की परमपरा रही है धर्मयुद्ध में बहुत सारे नियम होते हैं और उन्हीं नियम में से एक है कि सत्रु को भी तयारी करने का समय दिया जाता है वर्शा रितु में कोई भी युद्ध नहीं करता था वर्षा रितू के समाप्थ होने के बाद ये चतुरमास के समाप्थ होने के बाद राजा या बड़े-बड़े महाराजा अपने युद्ध अभियान पर निकलने से पहले और यही प्रसंग रामाण में भी आया है तो युद्ध अभियान पर निकलने से पहले वे तयारी करते थे उन तयारियों में वीरों की गाथाओं का गाये नित्यादी किया जाता था तो राम और रावन का जो युद्ध हुआ इस आस्विन के महिने में जब हम दसहरा मनाते हैं तो राम और रावन के लीला को श्री राम मर्यादपुरुशत्म राम की लीला को यहां पर दोहराया जाता है नाटकी रूप से मंचन किया जाता है इसका तत पर यह नहीं है कि इस दिन राम ने रावन को मारा था सोचिए कि यह आप राम लीला करते हैं य॥ी पहले दिन राम लीला के जो 10 दिन पहले दिन श्रीराम का जनम दिखाते हैं तो डो समय के वाल शुत्तम राम से वीर कोई हुआ होगा इसलिए उनकी लिला का नाटक किया जाता था तो यह विजया दसमी मनाने का दसहरा मनाने का यह कारण है आप पूर्वत्तर भारत में जाएंगे बंगाल की तरह जाएंगे वहां तो इस कथा को भी नहीं माना जाता है वहां तो कोई अभी ने मैशा सुर का संगहार किया था तो वास्तविक्ता इससे भिन्न है और इसी तरह से दिपावली मनाय जाने का कारण भी है कि जो कारण बताया जाता है वह कैसे नहीं है वह तो मैंने बता दिया और मनाने का कारण क्या है कि हमारा भारत देश क्रिशी प्रधान देश और इस क्रिशी प्रधान देश में अभी धान का मौसम चल रहा है और कुछ दिनों के बाद में कटाई शुरू हो जाएगी प्रत्यक घर में प्रत्यक किसान के घर में धन धान्य से संपन्न होते हैं लोग धान की खेती जो है वो पूरी तरसे उसको धान को काट करके उसको जा भाव सता ईता है तो घर में भंडार होते हैं तो खुशी मनाई जाती है और उस्कुशी मनाने के लिए तो हर कार्य नियुक्net का धन्यवाद देने की प्रबृति तो पर्मात में धन्यवाद देने के लिए कि आपकी क्रिपाप, भर में इस तरह जलाए जाने का और अधिक महत्व है आग जलाने का और अधिक महत्व तो अमावस्या के दिन सभी लोग हवन करते थे और हवन के और बहुत सारे लाव हैं जिसके विशे में हम पहले वी किसी वीडियो में कह चुके हैं मविशे में आउसेकता पड़ेगी तो और कि इंटरनेट पर भी सर्च कर सकते हैं तो हवन किया जाता था दिपावली के दिन धीरे-दीरे क्या हवन की प्रक्रिया बंध होने लगी और हवन का इस्थान की किसने ले लिया कि चलो इतना ज्यादा घी नहीं है गोपालन लुप्त होता गया तो उसके जगह पर हमने घी के दिये जलाने प्रारम किये धीरे-धीरे वह भी लुप्त होता गया और उसके जगह पर हमने तेल की द अन्य था अधिकांस स्थानों में तो चाइनीज जो लाइट है लड़ियां है उन्होंने ले ली है वास्तविक्ता ये थी कि हमारी यहां हवन होता था खुशियां इस तरह से मनाई जाते थी तो दर्शक ब्रिंद मैं आशा करता हूं कि आज की इस वीडियो से मेरी आज की इस प्रवचन से प्रवचन तम इसको नहीं कहूंगा यह एक जानकारी मुलक वीडियो है तो इससे आपको इस बात की तो जानकारी मिल गई होगी कि हमें आज तक जो बताया जा रहा है मोखिक रूप से परंपरागत रूप से वह एक भ्रामक इतिहास था और अच्छी तरह से सकते आपे जानना गगेहराई से जानना है तो आप और mij की रामान का शवयमें आध्यन कीजिये वरह जो मैंने कारण बताए और जो मैंने कारणों का मैंने वीरोद किया इसका तात पर आप यह मत समझतों की मैं दसहरा और दिपावली मनाये जाने का विरोध कर रहा हूं आप दसरा मनाईए और दसरा मनाते हुए जिस तरह से वीर गाथाओं का गायन किया जाता है आप याद कीजिए आप मिठाई बनाईए खाईए अपने जितने भी सगे संबन दी हैं मित रहें उन सबको शुबकामनाय दीजिए आनंद मनाये परमात्म का ध्यान कीजिए दिपावली भी उसी तरह से मनाये सबके हिरदय में ज्ञान का प्रकास भरिए अपने अंदर के विकार रूपी जो बुराई है उस पर विजय क्राप्त कीजिए तो ये वास्तों में दिपावली मनाना विजय दसमी मनाना होगा से कई जगह पर दस्था मनाय जाए जाने के नाम पर देवी को प्रसंड करने के नाम पर जानवरों की बलेदी बढतेए जानवरों का खुन चड़ाया जाता है यह वास्तों में राम का धर्म नहीं है ए tangible तो ना यह आज़ा द्रौण का धर्म नहीं है यह तो दिपावली की भी शुब कामना देता हूं और तब तक जब तक दिपावली नहीं आ जाती तब तक आप इस जानकारी मुलक वीडियो को प्रत्यक हिंदू के या प्रत्यक सनातनी के फोन तक पहुंचाएं उसे वाटसेप से या वीभिन सोसल नेट्वरकिंग साइट के माध्य से प्लेटफर्म के माध्यम से पहुंचाएं ताकि उसे भी हमारे अपने इतिहास की वास्तविक जानकारी हो सके बस इतना ही कहते हुए मैं अपने शब्दों को यह विराम देता हूं सबको प्रणादी धन्यवाद